हेलो स्टूडेंट्स, सो अपने पहले जो वीडियो थी उसमें कर लिया था नाइन्थ, जो नौवां अपने लेसन है क्लास नौवीं के लिए वो स्टार्ट किया था। तो उसमें अपनों ने कुछ चीज़ें पढ़ी थी बल के बारे में कि बल क्या होता है, बल संतुलित बल असंतुलित बल के बारे में देखा था। उसके बाद बात की थी अपनों ने गति के नियम की। कितने नियम बताए थे पीछे? तीन नियम, गति के तीन नियम। तो आज अपने सबसे पहले पढ़ेंगे गति का प्रथम नियम। सबसे पहले ये बात याद रख लो कि गति के जो तीनों नियम हैं वो न्यूटन ने दिए हैं, तो इसलिए न्यूटन के गति के नियम भी इन्हें कहा जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि क्या कहा हुआ है इसमें। वस्तुओं के किसी आनत तल पर गति को देखकर गैलीलियो ने यह निष्कर्ष निकाला। देखो सबसे पहले यहाँ दो तीन चीज़ें हैं। देखो सबसे पहले पढ़ लो आनत, आनत तल क्या होता है। आनत इस तरह से तिरछा तल जो होता है ना, ये देखो इसमें भी दिखा रखा है, ये जो तिरछा तल है या इधर से है, ये आपका क्या हो जाएगा, आनत तल हो जाएगा। ठीक है, इस आनत तल पर गति देखी, किसकी गति देखी? देखो यहाँ पे गेंद, ये छोटी सी कांच की गोली है या कुछ भी कह लो, ये इस साइड जा रही है और इधर जा रही है। ठीक है, यहाँ से वापस आई फिर इधर ऊपर चली गई। तो उन्होंने इस गति को देख के क्या कहा, देखो कि जब तक कोई बाहरी बल कार्य नहीं करता वस्तुएं एक निश्चित गति से चलती रहती हैं। मतलब वस्तुओं को एक बार अपनों ने गति प्रदान कर दी तो वो उसी गति से चलती रहेंगी जब तक उनको अपने बाहरी बल लगा के रोकेंगे नहीं, तो तब तक वो चलती रहेंगी। तो देखो उन्होंने एक प्रयोग किया, उन्होंने देखा कि कांच की गोली अनंत तल पर लुढ़कती है और तो उसका वेग बढ़ जाता है। तो अगले अध्याय में पढ़ेंगे, ये छोड़ो अपने आगे देखते हैं। देखो सबसे पहले इसमें इस डायग्राम को देख लो, चलो डायग्राम से पहले थोड़ा ऊपर देखते हैं कि और नीचे पहुंचते पहुंचते यह एक निश्चित वेग प्राप्त कर लेती है। अब डायग्राम, डायग्राम देखो सबसे पहले किसकी बात हो रही है, ये रहा आपका डायग्राम। देखो ये क्या आ गया आपका आनत तल, और ये इधर भी क्या आ गया आनत तल। यहाँ पे एक कांच की गोली है, देखो ये रही, इस कांच की गोली को क्या किया हुआ है, यहाँ रखा हुआ है। इसको यहाँ से छोड़ा जाता है ऊपर से, कहाँ जाएगी, यहाँ आएगी, यहाँ से जाने के बाद ऊपर जाएगी। तो देखो यहाँ से जब छोड़ोगे तो वेग क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और यहाँ से ऊपर तो भी क्या होएगा, वेग बढ़ेगा, वेग में मतलब परिवर्तन होगा। देखो अपने यहाँ पे बात कर रहे हैं आनत तल की, कोई भी चीज़ है यहाँ से यहाँ जाएगी, इस साइड से इस साइड चली गई, ठीक है। तो यहाँ से अपने उस गोली को छोड़ा, क्या किया, गोली को ऊपर से छोड़ा, जिस वेग से जितनी ऊंचाई से उस गोली को छोड़ेंगे, मतलब यहाँ से छोड़ा तो ये यहाँ भी एंड तक आएगी, यहाँ से, मतलब इनका वेग जो है परिवर्तित होगा, लेकिन इन ऊंचाई जो है ना, जितनी यहाँ से छोड़ेंगे उतनी ऊंचाई पर ये दूसरी साइड जाएगा। ठीक है, ये तो उन्होंने बात की। अब देखते हैं आगे क्या बोल रहा है ये, इसके अपने जो है पढ़ते हैं। देखो चित्र में दर्शाए अनुसार जब यह कांच की गोली ऊपर की ओर चढ़ती, देखो अपनों ने देखा कि एक ये रहा अनंत तल और एक ये रहा, ठीक है, ये रहा अनंत, ये रहा, यहाँ से कांच की गोली छोड़ी, यहाँ आई, यहाँ से क्या करेगी, ऊपर चढ़ेगी, ऊपर चढ़ती है तब इसका वेग क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है, वेग क्या हो जाएगा इसका, कम हो जाएगा। आनत तल है, यहाँ तो वेग क्या था, ज़्यादा था, यहाँ ऊपर जाएगी तो वेग क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। उसके बाद देखो एक जो आदर्श घर्षण रहित आनत तल पर एक गोली स्थिर है, तो गैलीलियो ने तर्क दिया कि जब गोली को बाईं ओर से छोड़ा जाता है तो यह ढाल पर नीचे की ओर लुढ़केगी और दाईं ओर के आनत तल पर उतनी ही ऊंचाई तक जाएगी। देखो जैसे अभी अपनों ने बात की कि यहाँ पर एक आनत तल है, यहाँ से एक गोली छोड़ी और इसके साथ भी ये आनत तल है, यहाँ पे आगे, तो यहाँ से जब ये ऊपर की ओर जाएगी ना, कितनी ऊंचाई तक जाएगी, जितनी ऊंचाई से इसको छोड़ा हुआ उतनी ऊंचाई पर ये अपने जो है देखो दाईं साइड जाएगी, दाईं ओर की आनत तल पर उतनी ही ऊंचाई तक जाएगी जितनी की ऊंचाई से उसे छोड़ा गया था। अब देखो आगे, दो यदि दोनों तलों के झुकाव समान है तो गोली उतनी ही दूर चढ़ेगी जितनी की दूर वह लुढ़की थी। ये चीज़ है, इसकी हाइट सेम है, इधर से इसकी हाइट सेम है, ठीक है, और यहाँ एक परफेक्ट बिल्कुल बराबर एंगल पे है, मतलब अगर ये 45 डिग्री पे है तो ये भी क्या है 45 डिग्री पे होना चाहिए अपना, तो करके क्या होगा, ये उतनी ही दूरी पर जाएगी। हम देखो बात करते हैं, अगर दाईं ओर के अनंत तल के कोण को धीरे धीरे कम कर दिया जाए तो गोली को मूल ऊंचाई प्राप्त करने के लिए अधिक दूरी तय करनी होगी। अगर इस तल को क्षैतिज कर दिया जाए, क्षैतिज मतलब ये ढाल थी, ढाल को क्या कर दिया जाए इस तरह से क्षैतिज, ठीक है, क्षैतिज कर दिया जाए तो क्या होगा, जो गोली है वो ऊंचाई प्राप्त करने के लिए, अपनी मूल ऊंचाई प्राप्त करने के लिए क्षैतिज तल पर लगातार चलती रहेगी और यहाँ पर लगने वाला बल जो होगा वो शून्य होगा। देखो कैसे, ये नेक्स्ट जो सेकंड नंबर डायग्राम है, यहाँ ये रहा अनंत तल, यहाँ से अपने इसको छोड़ा, पहले कहाँ था ये रहा, तो जहाँ से छोड़ी वहाँ तक जाएगी कांच की गोली। उसके बाद अनंत तल एक तो यही है इस साइड की ओर, दाईं साइड कह लो, ठीक है, इस साइड की ओर अपनों ने इसका जो है एंगल जो कोण है वो कम कर दिया, तो क्या आएगा, जो गोली है उसको अपनी मतलब ऊंचाई प्राप्त करने के लिए थोड़ा दूर चलना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे एक टाइम ये देखो तीन कंडीशन दिखाई है, उसके बाद एक कंडीशन ऐसी है कि अपना तल क्या हो गया, देखो तल क्या हो गया अपना क्षैतिज हो गया, यहाँ से यहाँ ये रहा, यहाँ से आएगी और यहाँ पे सीधी निकल जाएगी। तो इस ये गोली तब तक चलती रहेगी जब तक कि ये इतनी ऊंचाई के बराबर तक पहुँच ना जाए। तो ये तो चलो कॉन्सेप्ट समझ आ गया। उसके बाद ये देखो गैलीलियो गैलीली का जो पूरा है अपने को दिया हुआ है, इसका बर्थ एक बार पढ़ लेना, समझ आ जाएगा। उसके बाद देखो ये हो गया कंप्लीट। अब देखो इन्होंने क्या कहा था, लास्ट छोड़ा था कहाँ तक, देखो गोली की गति को एक रूप बनाए रखने के लिए, गोली की गति को एक रूप बनाए रखने के लिए किसी नेट बल की आवश्यकता नहीं होती है। कैसे मतलब गोली की एक रूपता जो है वो कहाँ तक चलेगी, जहाँ तक कि देखो उसके बाद क्या होगा, एक रूप बनाने के लिए उसको नेट बल की जो है आवश्यकता नहीं होती है, तो वास्तविक अवस्था में शून्य असंतुलित भार बल प्राप्त करना कठिन है। देखो आगे बढ़ते हैं, ऐसा गति की विपरीत दिशा में लगे घर्षण बल के कारण होता है। देखो अपने इस साइड चल रहे हैं या अपनों ने इस साइड कोई चीज़ धकेली है तो नीचे जो अपनी सतह के साथ जो चीज़ लग, लग रही है, ठीक है, वो भी क्या होएगा, अपना घर्षण बल होगा। घर्षण बल, घर्षण बल अपनों ने पढ़ा था कि किन के बीच लगता है, सतह के बीच लगता है। तो इस घर्षण बल के कारण क्या होगा, गोली कुछ देर चलने के बाद क्या हो जाएगी, रुक जाएगी, ठीक है। लेकिन अब क्या कर सकते हैं, अगर घर्षण के प्रभाव को न्यूनतम करने के लिए, कम करने के लिए अपने क्या कर रहे हैं, चिकनी कांच की गोली, या तो कांच की गोली चिकनी ले लो, या आपने क्या करेंगे, चिकने समतल का प्रयोग करेंगे। मतलब अपनी जो सतह है, जो सरफेस है, उसको क्या करेंगे, अपना चिकना बना लेंगे। कैसे चिकना बना सकते हैं, कोई चिकनाई युक्त पदार्थ लगा सकते हैं, जैसे यहाँ पे दिया हुआ लुब्रिकेंट, इसका अगर अपने लेप कर दिए तो अपनी सतह क्या हो जाएगी, चिकनी हो जाएगी बिल्कुल। देखो अपनों ने क्या किया, चिकनाई युक्त पदार्थ लगा के लुब्रिकेंट का जो है सब कर लिया था। अब आगे देखते हैं कि न्यूटन ने बल व गति के बारे में गैलीलियो के विचारों को आगे विकसित किया। अब तक जो काम था वो कौन संभाल रहा था, देखो अब तक का काम किसने संभाला, गैलीलियो ने। इसके बाद काम किसने संभाल लिया, न्यूटन ने। इन्होंने क्या किया, इसके विचारों को आगे प्रस्तुत किया और क्या किया, तीन मौलिक नियमों को प्रस्तुत किया। अभी अभी हमने बात की थी कि गति के तीन नियम होते हैं, प्रथम नियम, द्वितीय नियम, तृतीय नियम। तो उन्हें गति के न्यूटन के नियमों के नाम से जाना जाता है। गति का प्रथम नियम इस प्रकार है कि प्रत्येक जो वस्तु है क्या कर रही है, अपनी स्थिर अवस्था या सरल रेखा में एक समान गति की अवस्था में बनी रहती है जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल कार्यरत ना हो। मतलब अपने मान लो ये कोई वस्तु है, ठीक है, स्थिर अवस्था में पड़ी है, स्थिर अवस्था से अगर अपने क्या करें, इसको बाहर से अपने इस पे क्या कर दें, देखो गेंद है, बल बाहर पीछे से अपनों ने इसके बल लगा दिया, ठोकर मार दी, तो क्या आएगा, आगे यूँ बढ़ती जाएगी और अपनी एक समान गति इसकी चलती जाएगी। लेकिन अगर अपने इस पे इसको यहाँ पे पड़ी है, कोई बल अपनों ने नहीं किया, तो क्या होगा, ये यहीं पे मतलब इसी अवस्था में अपनी बनी रहेगी। या देखो दूसरे शब्दों में ये क्या कह रहा है, सभी वस्तुएं अपनी गति की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती हैं। गुणात्मक रूप में किसी वस्तु के विरामावस्था के में रहने या समान वेग से गतिशील रहने की प्रवृत्ति को जड़त्व कहते हैं। देखो कोई वस्तु है ना अपने पास, जैसे अपने पास एक गेंद ले लो या अपना कोई पहाड़ है, ठीक है, पहाड़ है अपने पास, इस पहाड़ को आप क्या कर रहे हो, हिलाने की कोशिश कर रहे हो, बल लगा रहे हो, इस पर नहीं हिलेगा, विरोध करेगा आपके बल का। क्यों करेगा, क्योंकि वो अपने विराम की अवस्था में रहना चाहता है। तो इसलिए मतलब कोई भी वस्तु है वो अपनी विरामावस्था को छोड़ने, मतलब अपनी जो करंट उसकी अवस्था है ना, उसको नहीं छोड़ना चाहती, उसका परिवर्तन का विरोध करते हैं। और यही प्रवृत्ति को अपने क्या कहते हैं, जड़त्व कहते हैं। इसलिए गति का जो प्रथम नियम है इसे जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। अब इतना तो अपनों ने समझ लिया कि होता क्या, अब आगे थोड़े बहुत एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखो, किसी मोटर गाड़ी में यात्रा करते समय होने वाले अनुभवों की व्याख्या जड़त्व नियम के द्वारा की जा सकती है। सीट के सापेक्ष हम तब तक विरामावस्था में रहते हैं जब तक कि मोटर गाड़ी को रोकने के लिए ब्रेक ना लगाई जाए। देखो, अपने बैठे हैं, जैसे बस के अंदर बैठे हैं मान लो, उसके बाद अपने क्या कर रहे हैं, सीट के सापेक्ष अपने क्या है, बिल्कुल स्थिर है अपने, ठीक है, और बस बस के सापेक्ष अपने स्थिर है, अपने पैर जो है नीचे कहाँ टच हो रहे हैं, बस के साथ टच हो रहे हैं, इसलिए पैर तो स्थिर रहेंगे ही जब बस स्थिर हो जाएगी, लेकिन ऊपर का शरीर अपना उसके टच में नहीं है तो वो क्या हो जाएगा, आगे की ओर झुक जाएगा पूरे का पूरा। देखो, अपने ये बात चल रही थी कि आगे की ओर क्या हो जाएगा, झुक जाएगा। अब आगे पढ़ते हैं अपने। देखो, ब्रेक लगाए जाने पर गाड़ी के साथ सीट भी विरामावस्था में आ जाती है। ब्रेक लगाए जाने पर मोटर गाड़ी के साथ सीट भी विरामावस्था में आ जाती है। तो हमारे पैर किसके साथ टच हैं, बस के साथ टच हैं, तो पैर तो अपने क्या रहेंगे, विरामावस्था में आ जाएंगे जैसे जैसे बस आएगी। लेकिन हमारा शरीर जड़त्व के कारण गतिज अवस्था में बने रहने का क्या करेगा, प्रयास करेगा। जड़त्व के कारण देखो अपने मतलब बस के साथ क्या है, गतिशील है, तो वो उसी अवस्था में रहने का क्या करेगा, प्रयास करेगा, विरोध करेगा ब्रेक लगने का, मतलब बाहर ही जो बल लग रहा है उसका विरोध करेगा, ठीक है। तो ऐसे इसलिए क्या होएगा, अचानक ब्रेक लगने पर सीट के आगे पैनल से टकरा के हम कभी घायल भी हो सकते हैं, क्योंकि हमारा जो शरीर है वो अपनी जो स्थिति है जो उसकी, उसको नहीं छोड़ना चाहता, उसी प्रवृत्ति में बने रहना चाहता है। इसीलिए जब उस पर बाहर से अपने बल फोर्स अप्लाई करते हैं, बल लगता है, तो क्या होएगा, हम आगे जो है आगे की ओर झुक जाते हैं और पैनल से टकरा के घायल भी हो सकते हैं। देखो, इस तरह की दुर्घटनाओं से बचने के लिए सुरक्षा बेल्ट का प्रयोग किया जाता है। सुरक्षा बेल्ट तो आपको सभी को पता ही है, सीट बेल्ट लगाते हैं तो अपने को मतलब आगे की ओर ज़्यादा वो जाने नहीं देता, पीछे की ओर ही कस के रख लेता है। हम आगे देखते हैं, ये सुरक्षा बेल्ट हमारे आगे बढ़ने की गति को धीमा करता है। इसके विपरीत अनुभव तब हमें होता है जब हम मोटर बस में खड़े होते हैं और मोटर बस अचानक से चल पड़ती है। इस स्थिति में हम पीछे की ओर झुक जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मोटर बस की अचानक गति में आ जाने पर हमारा पैर जो मोटर बस के फर्श के संपर्क में रहता है गति में आ जाता है, पर शरीर का ऊपरी भाग जड़त्व के कारण इसका विरोध करता है। देखो, सेम ही बात है जो अपने अभी पीछे एग्जाम्पल में देखी है कि अपने पैर किसके साथ टच है, अपने जो पैर हैं, ठीक है, बस के साथ टच है, तो जहाँ जैसे मतलब बस ने मूवमेंट की तो पैरों में क्या होगी, मूवमेंट होगी, मतलब बस ने चलना शुरू किया तो पैर तो ठीक है अग्री कर गए कि चलो हाँ ठीक है, लेकिन ऊपर का जो अपना शरीर है उन्होंने उसने अग्री नहीं किया तो क्या होगा, वो पीछे की ओर झुक जाएगा। किसके कारण होता है ये, जड़त्व के कारण होता है, क्योंकि जड़त्व के कारण अपना जो शरीर है वो इसका विरोध करता है। देखो, जब कोई मोटर कार तीव्र गति के साथ तीक्ष्ण मोड़ मोड़ पर मुड़ती है तो हम झुकने लगते हैं, इसे भी जड़त्व के नियम से समझाया जा सकता है। देखो, हमारा शरीर अपनी एक सरल रेखीय गति को बनाए रखना चाहता है। जब मोटर कार की दिशा को बदलने के लिए इंजन द्वारा एक असंतुलित बल, इंजन द्वारा अपने क्या दे रहे हैं, एक असंतुलित बल लगा रहे हैं, तब हमारा शरीर है वो जड़त्व के कारण सीट के आगे की ओर झुक जाता है। देखो वही सिंपल सी बात है कि शरीर अपना जो पैर है वो किसके टच में है, अपनी मोटर गाड़ी जो है उसके टच में है, ठीक है। लेकिन अपने एक सरल रेखीय गति कर रही है वो बस, तो अपने भी शरीर अपना जो है वो भी क्या कर रहा है, एक सरल रेखीय गति कर रहा है। अचानक से यूँ मुड़ गए, मतलब कोई मोड़ है, ठीक है, अचानक से मुड़ गए तो अपने क्या हो जाएंगे, एक साइड मतलब एक साइड झुक जाएंगे, तो वो भी किसके कारण होता है, जड़त्व के कारण होता है। तो देखो जब एक वस्तु तब तक अपनी विरामावस्था में रहेगी जब तक कोई उस पर असंतुलित बल नहीं लगा सकते। असंतुलित बल ही लगेगा, क्योंकि जो संतुलित बल है, आप लोगों ने देखा है कि असंतुलित बल से गति नहीं होती, इसलिए अपने किसका बात करते हैं, असंतुलित बल की बात करें। इसे निम्न गतिविधि से दर्शाया जा सकता है। देखो गतिविधि, यहाँ पे एक गतिविधि दी हुई है, देखो सिंपल डायग्राम से देख लो, लैंग्वेज अपने बाद में देखेंगे। एक गिलास है, गिलास के ऊपर एक ताश का पत्ता रखा है, ताश के पत्ते के ऊपर एक सिक्का रखा हुआ है। सिक्का तो आपने देख ही रहे हो, जैसे बिल्कुल दिख रहा है। तो एकदम से जब झटका दिया यहाँ पे, मतलब क्या किया, बल लगाया, तो पत्ता हल्का था, क्या हो गया, निकल गया, और ऊपर जो सिक्का था वो अपनी विरामावस्था को उसने नहीं छोड़ा और क्या हो गया, गिलास में गिर गया। तो देखो यही है कि इसमें भी जड़त्व का नियम ही लग रहा है, हमने ज़्यादा इसको देखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ देखो एक ये दिया हुआ है अपने कैरम बोर्ड, ठीक है, कैरम है अपने पास, कैरम की ये गोटियां हैं बीच में, एक अपने पास ये गोटी। जब अपने इसको क्या किया, स्ट्राइकर से इसको मारा तो एक गोटी निकल जाती है, अगर अपने काफ़ी ज़ोर से मारते हैं तो तो क्या होता है, नीचे की एक गोटी निकल जाती है, बाकी जो की त्यों बनी रहती है। तो ये वो क्या है, ऊपर वाली जो है फोर्स किस, किस पे लगा, बिल्कुल नीचे वाली गोटी पे वो निकल गई, और ऊपर वाली जो गोटियाँ थी वो अपनी विरामावस्था में रही। क्यों रही, क्योंकि वो अपनी जो स्थिति है उसको में परिवर्तन नहीं करना चाहती। ये तो हो गया। अब बात करते हैं आगे जड़त्व और द्रव्यमान होता क्या, अब अपने समझते हैं। जड़त्व और द्रव्यमान, द्रव्यमान तो आपको पता ही है, किसी भी वस्तु का भार, भार जो होता है मतलब किसका फाइव के जी है, किसी का टू के जी है, किसी का थ्री के जी है, इस तरह से वो क्या हो जाएगा, इसका द्रव्यमान हो जाएगा। और जड़त्व की बात अपने कर ही चुके हैं कि जड़त्व प्रथम नियम गति का अपने इसको कहा जाता है। तो इसको अपने एग्जाम्पल से देखते हैं। देखो अभी तक जो भी उदाहरण गतिविधियों से हमने ज्ञात हुआ कि प्रत्येक वस्तु अपनी गति की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती है, अगर वो विरामावस्था में है या गतिशील अवस्था में, वो अपनी मूल अवस्था को बनाए रखना चाहती है। मतलब कोई वस्तु अगर गति कर रही है तो वो गति ही करते रहना चाहती है, रुकना नहीं चाहती बीच में। और अगर कोई स्थिर अवस्था में है तो वो गति नहीं करना चाहती, वो स्थिर अवस्था में ही रहनी चाहती है। तो वस्तु का यही गुण क्या कहलाता है, जड़त्व कहलाता है। तो सभी वस्तु का जड़त्व समान होता है। हम जानते हैं कि पुस्तकों से भरे बॉक्स को धक्का देने की अपेक्षा खाली बॉक्स को धक्का देना आसान होता है। देखो एक तो अपने पास ये बॉक्स है, ठीक है, ये रहा, मान लो इसमें ये सारी की सारी बुक्स हैं, और एक अपने पास ये खाली बॉक्स है, इसको धक्का लगाओगे और इसको लगाओगे तो सिंपल सी बात है, कौन सबसे पहले खिसकेगा, जो खाली बॉक्स है। खाली बॉक्स पहले खिसकेगा। क्यों खिसकेगा, क्योंकि इसका द्रव्यमान कम है। द्रव्यमान कम है मतलब इसका भार कम है खाली बॉक्स का। जो भरा हुआ बॉक्स है उसमें किसका वज़न आ गया? बुक्स का वज़न आ गया, तो इसीलिए वो जल्दी अपनी जो है अवस्था को नहीं छोड़ेगा। देखो अभी यहीं धक्का देना आसान है, उसी प्रकार हम एक फुटबॉल को किक लगाते हैं तो वो दूर चला जाता है, लेकिन उतने ही अगर बल से किसी बड़े पत्थर को किक लगाएं तो वो खिसकता भी नहीं है। और हो सकता है कि हमें ऐसा करने से चोट भी लग जाए। देखो एक तो गेंद है, क्या करोगे, फोर्स लगाया आगे की ओर चली गई, लेकिन यहीं पे अपने पास एक ऐसे करो पत्थर है, ठीक है, पत्थर पे अपने बल लगाया, क्या करेगा, नहीं खिसकेगा, वहीं का वहीं रहेगा, क्योंकि उस पर क्या काम कर रहा है, जड़त्व काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसका वज़न क्या है, ज़्यादा है, और गेंद क्या होती है, हल्की होती है। अब अपनों ने क्रियाकलाप देखा कि अपनों ने वो सिक्का अभी देखा था कि कांच के ऊपर अपनों ने सिक्का रखा हुआ है, और उसके बाद अपने ताश का पत्ता था, ताश का पत्ता तो निकल गया, पाँच रुपये का सिक्का अपने स्थान पर रहा। अगर पाँच रुपये के सिक्के की जगह थोड़ा हैवी होता है, भारी होता है पाँच रुपये का सिक्का, अगर आप एक रुपये का या दो रुपये का लोगे तो क्या आ जाएगा, वो भी उसी के साथ चला जाएगा। अब देखो एक ठेला गाड़ी को चलाने के लिए जितने बल की आवश्यकता होती है उतना बल यदि रेलगाड़ी पर लगाया जाए तो उसकी गति में परिवर्तन नहीं होगा। देखो ये मान लो अपनी रेलगाड़ी है, ठीक है, इस पर आप बल लगा रहे हो तो क्या होगा, नहीं खिसकेगी, क्योंकि इसका द्रव्यमान क्या है, ज़्यादा है। और यहीं पे अपने पास एक ठेला है, इस पे आप जो फोर्स लगा रहे हो तो क्या होगा, आगे की ओर चला जाएगा, क्योंकि इसका वज़न या इसका द्रव्यमान क्या है, कम है, और ये अपने जो है परिवर्तन नहीं होने देना चाहती कौन, रेलगाड़ी। देखो उसके बाद अपने क्या कह रहे हैं कि रेलगाड़ी का जड़त्व क्या है, ठेला गाड़ी से अधिक है। जड़त्व से मतलब यहाँ पे द्रव्यमान से लिया गया है अभी। देखो मात्रात्मक रूप से किसी वस्तु का जड़त्व उसके द्रव्यमान से मापा जाता है। जैसे कि बात अपनों ने की है, जिसका द्रव्यमान ज़्यादा उसका जड़त्व ज़्यादा, जिसका द्रव्यमान कम उसका जड़त्व भी कम। तो अब मैं इसे निम्न रूप में परिभाषित कर सकते हैं। किसी भी वस्तु का जड़त्व वह प्राकृतिक गुण है जो उसके विराम की अवस्था में परिवर्तन, विराम या गति की अवस्था में जो परिवर्तन है उसका विरोध करता है। इस प्रकार किसी भी वस्तु का जड़ द्रव्यमान उसके जड़त्व की माप है। देखो कोई भी जड़त्व है, अगर वस्तु गतिशील है तो गतिशील रहना चाहती है, और अगर स्थिर अवस्था में है तो स्थिर में रहने का प्रयास करती है। तो यही क्या है, उसका जड़त्व। और जड़त्व अपने किससे मापते हैं, द्रव्यमान से। जिसका द्रव्यमान ज़्यादा उसका जड़त्व ज़्यादा, जिसका द्रव्यमान कम उसका जड़त्व भी कम। ठीक है, तो आज अपनों ने किया था गति का प्रथम नियम और जड़त्व और द्रव्यमान पढ़ लिया। अब नेक्स्ट करेंगे अपने गति का द्वितीय नियम नेक्स्ट वीडियो में।